लोग सबच नव में मिली करारी हार के बाद कॉंग्रेस पार्टी ने अगले एक महीने के चलते अपने परवक्ताओं के टीवी डिबेट में हिस्ता नहीं भेजने का फैसला कर दिया समाचवादी पार्टी के बाद कॉंग्रेस ने ये कदम उठाने वाली अब दूसरी पार्टी बन चुकी है कॉंग्रेस परवक्तार अंदीप सुर्जेवाला ने ट्विट के जरीए ये जानकारी सभी परवक्ताओं को दी सूर्जेवाला ने कहा कि कॉंग्रेस ने एक महीने के लिए टेली विजन बहस पर परवक्ताओं को नहीं भेचने का बड़ा फैसला लिया है सभी मीडिया चैनलों और साथी संपात्मों से अनुरोध है कि अपने शो में कॉंग्रेस के प्रतिनीधियों को शामिल ना करे ना उन्हें आमंत्रित करे हाला कि कयास ये भी लगाय जा रहे है कि कॉंग्रेस के अधर्ख्ष अपने पत पर बने रहने के फैसले और साथी पार्टी में संपनात्मक बदलाव तक ये कदम उठा सकते हैं